हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स. तो अब तक का सीरीज में हमने देखा बेसिक जो भी फंडामेंटल जो आपने देखा कि हमने ट्रांसफॉर्म देखा, interface के बारे में समझा, और प्रीवियस जो हमने देखा प्रोपोर्शनल एडिटिंग और snapping and lots of thing जो हमने इसका ट्रांसफॉर्म कोऑर्डिनेट सिस्टम के बारे में भी देखा। तो अभी अब हम लोग एक स्टेप थोड़ा सा इंटरेस्टिंग स्टेप की तरफ बढ़ना चाहेंगे। अब कुछ क्रिएटिव जो चीज़ें होती है वो हम समझने की कोशिश करेंगे कि ये एडिटिंग पॉलीगन क्या होता है और इससे हम लोग मॉडलिंग के लिए, रिशेपिंग करने के लिए कैसे टूल्स को अंडरस्टैंड कर सकते हैं। और ये सीरीज़ जो मैंने बिल्कुल बेसिक लर्नर के लिए मैं दे रहा हूँ, जो बिल्कुल स्टार्ट करना चाहते हैं उनके लिए है। तो इसमें हम सबसे पहले देखते हैं कि हम कुछ भी यहाँ पे ऐड कर रहे थे और प्रिमिटिव्स के तौर पे जो एक आपका ज्योमेट्रिकल शेप्स होते हैं, ओके, तो जो बेसिक फंडामेंटल जो ज्योमेट्रिकल शेप्स है, इसके अलावा आप चाहते हो कि इसमें कुछ और एडिटिंग करना चाहते हो, तो सबसे पहले हमें समझना होगा कि ये पॉलीगन्स होता है क्या है। सपोज़ कि हमने एक क्यूब लिया है, जो आपका डिफ़ॉल्ट क्यूब इसमें होता भी है और कैमरा भी होता है, जो अभी हमें कैमरे की ज़रूरत नहीं है, तो मैं फ़िलहाल दोनों को सेलेक्ट करूँगा, ड्रैग करके देन इसको डिलीट कर दूंगा, ठीक है। एक्सप्रेस करके भी डिलीट होता है, अदरवाइज आप डायरेक्ट डिलीट बटन से भी प्रेस करके डिलीट कर सकते हो। तो अब ये क्या होता है कि अभी अगर आपने स्केल किया, एस से स्केल किया या आपने किसी भी स्पेसिफिक एक्सिस पे जेड पे स्केल किया, तो बस वो उसका रिसेपिंग तो होता है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसमें एटलीस्ट कुछ डिफरेंट शेप्स हो, लाइक इसके कंपोनेंट्स को छेड़छाड़ करके हम कुछ अलग एडिटिंग कर सकते हैं, एक अलग बिल्डिंग बना सकते हैं, कैरेक्टर बना सकते हैं, कार्टून्स और इन्वायरमेंट जो भी देखते हो आप, प्रॉप्स, तो ये मॉडलिंग प्रॉप्स जितने भी होते हैं जो आप देखते हो, जो ये इसी पॉलीगन से किया जाता है, जो गेमिंग भी आप देखते हो। तो ये सब चीज़ों को करने के लिए हमें सबसे पहले समझना होता है पॉलीगन के बारे में, जो इसे एडिट मोड पे जाना होता है। आप देखोगे यहाँ पे जो मोड्स मिल रहे हैं, वहाँ पे एडिट मोड, स्कल्प्ट मोड, तो ये सब मोड्स क्या है हम बाद में एक एक मोड्स को समझेंगे जब जैसा ज़रूरत पड़ेगा उसके हिसाब से। लेकिन फ़िलहाल हमें ऑब्जेक्ट मोड और एडिट मोड के सबसे पहले समझना होगा। तो ऑब्जेक्ट मोड जब होता है तो हम इस ऑब्जेक्ट को जी प्रेस करके ग्रैब करके कहीं भी पूरा एक इंटायर ग्रुप एक ऑब्जेक्ट का है जो हम कहीं भी इसको प्लेस कर सकते हैं, रोटेशन कर सकते हैं, स्केल कर सकते हैं, मतलब इसमें कुछ भी ट्रांसफॉर्मिंग हम कर सकते हैं जो हमने अब तक देखा। अगर मैं इसको रिशेप्स करना चाहता हूँ तो हमें इसको एडिट मोड में रखना पड़ेगा। तो जैसे ही एडिट मोड पे हम जाते हैं तो कुछ डिफ़ॉल्ट टूल्स इसके अंदर आपको मिलेगा। जैसे यहाँ पे टूल्स जितने भी आप देख रहे हो, यहाँ पे एडिट मोड पे जब जाते हैं तो टूल्स यहाँ पे अपेयर हो जाते हैं, जो इसको पर्पसली ये एडिटिंग करना है इसका, ओके। जब आप ऑब्जेक्ट मोड पे फिर से टैब प्रेस करते हो तो सिंपल आपको ऑब्जेक्ट मोड में जंप होता है, फिर से टैब प्रेस करते हो तो आपका एडिट मोड में पहुंचता है। ये इसका शॉर्टकट हुआ, तो आप डायरेक्ट यहाँ से भी स्विच कर सकते हो। तो अभी मैं एडिट मोड में जाता हूँ तो होता है क्या, एडिट मोड पे आप देखोगे तीन कंपोनेंट्स यहाँ पे दिख रहे हैं।
जो वर्टेक्स, एज और फेस, ये तीन कंपोनेंट से बना हुआ एक शेप्स होता है, एक वॉल्यूमेट्रिकल शेप्स है जो एक खास ज्योमेट्रिकल शेप भी कर सकते हो, जैसे क्यूब है, स्फेयर है, सिलेंडर है, टोरस है। जितने भी आप यहाँ पे ऐड में जब आप जाते हो तो जितने भी टूल्स आपको यहाँ पे अवेलेबल मिलते हैं, ओके, या आप कंट्रोल ए प्रेस करते हो तो भी ये एडिशनल टूल मिलता है जब एडिट मोड पे रहते हो, और ऑब्जेक्ट मोड में रहते हो तो शिफ्ट ए प्रेस करते हो तो बहुत ज़्यादा कुछ आपको यहाँ पे फ्लाई आउट में लिस्ट मिलते हैं क्रिएशन करने के लिए, गेटिंग स्टार्ट के लिए, लाइक ऐड करने के लिए कुछ भी सीन के अंदर। तो ये हमारा जो पर्पस मॉडलिंग का है, तो हमारा अभी बस इसके बारे में हम लोग समझ रहे हैं पॉलीगन्स, शेप्स का और प्रिमिटिव्स के बारे में। तो यहाँ पे हम एडिट मोड पे जब गए तो ये तीन पॉलीगन्स आप देखोगे जो ये पॉइंट्स दिख रहे हैं ब्लैक ब्लैक, और सिलेक्शन करने के बाद ऑरेंज हो रहा है। तो मल्टीपल सिलेक्शन करने के लिए आप सिंपल आपको ड्रैग एंड सिलेक्शन करते हो। जब आपका यहाँ पे ये मोड ट्विकिंग मोड पे है, सेलेक्ट मोड पे है, तो ये ट्विक मोड पे जब आप रहोगे तो एक एक करके आप ट्विक करके कर सकते हो, लेकिन आप देखोगे ये सिर्फ ट्विकिंग पे हुआ है। आप इस पर जब तक क्लिक नहीं करोगे तो सिलेक्शन नहीं होगा। अगर इसका मोड अगर आप रखते हो सिलेक्शन, सेलेक्ट बॉक्स के मोड में, तो आप देखो बॉक्स मोड में एक मार्क ही देता है सिलेक्शन, और इसके अंडर जो भी कंपोनेंट आते हैं उसको सिलेक्शन कर लेता है, आप देख सकते हो ऐसा कुछ, ओके। और ये सिलेक्शन करके अगर आप जी प्रेस करके इसको रिमूव कर, मतलब इसको डिस्प्लेस कर सकते हो और एक नया शेप्स बनना शुरू हो जाता है। तो ये तो जस्ट इनिशियल हम बस पहले कंपोनेंट्स को कैसे एडिटिंग करते हैं, कंट्रोल करते हैं अपने हिसाब से, तो हमारा एक नया शेप बनता है। उसके लिए बहुत तरह का हमें यहाँ पे टूल्स को समझना होगा, ओके। तो ये समझा आपने। अगर आपने एज मोड को देखा, यहाँ पे एज मोड है, यानी कि एक एज दूसरे वर्टेक्स के साथ कनेक्टेड है। जो आप एज मोड पे रहते हो तो आप देखते हो वर्टेक्स नहीं दिखते हैं। अगर आप फेस मोड पे रहते हो तो आप देखोगे कि सिर्फ फेस आप सिलेक्शन कर सकते हो। अगर आप एज मोड पे रहते हो तो आप एज बाय एज सिलेक्शन कर सकते हो, और कुछ भी आप जी प्रेस करके अगर आप ड्रैग करके देखोगे तो डिस्प्लेस होता है। अगर आप वर्टेक्स मोड में हो तो सिर्फ और सिर्फ वर्टेक्स को पकड़ सकते हो। अगर मैंने यहाँ पे रेक्टेंगल मार्क मोड पे रखा है, ओके, अगर मैंने सिलेक्शन सर्कल पे रखा तो सर्कल पे ऐसे ड्रैग करके हम इसको सिलेक्शन कर सकते हैं। तो ये जैसे जैसे कंपोनेंट की ज़रूरत पड़ती है आगे मैं बताऊंगा इस टूल को अलग अलग यूटिलिटी कैसे यूज़ करते हैं। और लासो सिलेक्शन यहाँ पे होगा जिसको आप किसी स्पेसिफिक एरिया को आप डिफाइन कर सकते हो ऐसे ड्रैगिंग एंड ड्रॉप कि इत-, इतना को ही हमें सेलेक्ट करना था, बाकी को छोड़ना था, ठीक है। हम चारों तरफ घुमा रहे हैं लेकिन हमें सिलेक्शन मान लो कि दो ही को करना था। तो ये सिर्फ लासो सिलेक्शन के जैसा कुछ खास अपना एक कस्टम एरिया को आप डिसाइड कर सकते हो जितने पॉइंट्स को सिलेक्शन करना होगा वर्टेक्सेस और कंपोनेंट्स को, तो ट्विक मोड पे। तो ये हुआ आपको साथ साथ में आप सिलेक्शन को समझना आगे, इसलिए मैंने थोड़ा सा आपको ओवरव्यू दिया। नेक्स्ट होता है इसका कंपोनेंट को समझने के बाद अगर आप इसे नेक्स्ट क्या करना चाहते हो कि जैसे तीन कंपोनेंट्स को अगर मैं शॉर्टकट जानना चाहता हूँ तो वन से आपका वर्टेक्स मोड होता है, टू प्रेस करोगे तो एज मोड में, और थ्री प्रेस करोगे तो फेस सिलेक्शन मोड होता है, नंबर वन। दूसरा बात है कि इसका अगर हम अभी एडिटिंग करना शुरू करें तो कैसे हम स्टार्टिंग करते हैं, तो यहाँ पे हमें दो चीज़ को समझना होगा सबसे पहले आज का क्लास के लिए। तो आप देखोगे यहाँ पे ऐड कौन है, तो यहाँ पे क्लिक करते हैं, होल्ड ऑन रखते हैं लेफ्ट क्लिक को, तो हमें यहाँ पे इतने सारे एलिमेंट्स हैं। ये होता है क्या एक्चुअली, ये बहुत इंपॉर्टेंट टूल्स है जो मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आपने अभी सिलेक्शन अभी एडिट मोड से बाहर भी निकलते हो तो भी ये रहता है, और एडिट मोड में रहते हो तो भी ये कॉमनली रहता है। तो ये क्या है, दोनों चीज़ में पहले समझते हैं। जब आप एडिट मोड से बाहर रहते हो तो इसका काम क्या होता है, जैसे इसको मैं मान लो कि हमने ऐड क्यूब किया, तो जैसे क्यूब को ऐड करते तो आप देखोगे कर्सर के साथ आपको एक ग्रिड आ जाते हैं, यानी कि ग्रिड जहाँ पे इसको पोजीशन करोगे उसका प्रोजेक्शन ले लेता है ऑटोमेटिक। जैसे थ्री डायमेंशनल ऑब्जेक्ट का जो डाइवर्सन है उसके हिसाब से ऑटोमेटिक देखो इसका जैसे सरफेस जिस डायरेक्शन से जा रहा है, जिस ओरिएंटेशन से, इसको ये इस पर स्नैप करता है। दैट मीन्स कि इसको ड्रैग करोगे लेफ्ट क्लिक करके तो आप जितना देर पे ड्रैग करोगे, आप जितना बड़ा एक सर्कल ये रेक्टेंगल बनाते हो और उसको फिर से लेफ्ट, कोई क्लिकिंग नहीं करो, सिंपल कर्सर को आगे पीछे कहीं भी लेके जाओ और फिर से लेफ्ट क्लिक करो, इसको फिनिश कर देगा। तो आप देखोगे इसी का प्रोजेक्शन पे एक ऑब्जेक्ट बना। तो इसमें हम कुछ भी प्रोजेक्शन ले सकते हैं। अगर हमने ऐड कोन लिया, ऐड कोन अगर मान लो इसके प्रोजेक्शन में लेना, तो देखो यहाँ पे आपको एक कोन, आपको एक ऐसे क्रिएटिव आप इस टाइप से आप बना सकते हो कुछ भी। ओके, ये आप किसी भी एंगल पे जा सकते हो, ठीक है। तो ये क्या करता है कि ये अगर आप ऐड ऑब्जेक्ट जब भी यूज करोगे तो आप ग्रिड के ऊपर भी अगर ड्राइंग करते हो तो ये आप कर सकते हो एक नया ऑब्जेक्ट को, आप देख सकते हो। अगर हमने किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर उसी ओरिएंटेशन से किया तो ये आपका इसके ऊपर होगा ड्रैगिंग। तो ये हो गया आपका ऐड टूल, ठीक है। तो इस तरीके से जितने भी हम कंपोनेंट है उसको ऐड करके हम ट्राई करेंगे। जैसे हमने स्फेयर को लिया तो हम इसके सरफेस के ऊपर स्फेयर ड्राइंग करना, तो मैंने स्फेयर लिया, ड्रैग किया और यहाँ छोड़ा, तो स्फेयर हमारा एग्जैक्ट इसके टॉप पे रख दिया। अगर मैंने यहाँ पे किया तो इसको साइड में कर देगा स्फेयर को। तो जहाँ पे आप ड्रैग करते हो, जहाँ पे ड्रॉप करते हो, एक नया क्रिएट कर देता है। इसे कहते हैं हम लोग ऐड टूल्स, ओके, जिसमें ऐड में क्यूब, कोन, ये सिलेंडर भी है, यूवी स्फेयर भी है एंड आइस आइकोस्फेयर जो आपको देखा देखने को मिला। अब मैं इसको अगर सिलेक्शन करता हूँ नॉर्मल मूव टूल, अगर मैं किसी एक ऑब्जेक्ट को लेके अगर मैं एडिट मोड पे चला जाता हूँ तो देखो यहाँ पे extrude कमांड को पहले हमें समझ लेना होगा इसके बाद, ठीक है। तो extrude कमांड क्या होता है, अगर मैं सभी ऑब्जेक्ट को डिलीट कर दिया, ए प्रेस किया, शिफ्ट ए, और हमने एक क्यूब लिया। अब हम लोग देखते हैं कि extrude कमांड को कैसे यूज़ करते हैं। इसके लिए मैं थोड़ा सा स्क्रीन को इंटरेस्टिंग बना लेता हूँ, लाइक थोड़ा सा ये मैट कैप अगर मैं रखता हूँ ये वाला, थोड़ा सा इंटरेक्टिव देखिए, एंड अगेन ये कर लो आपको थोड़ा सा इसका स्क्रीन स्पेस को, ताकि आप इसको शेडेड मोड में आप अच्छे से एम्बियंसी के साथ देख सको। अब आप टैब प्रेस करते हो जैसे ही तो एडिट मोड में आया, तो एडिट मोड में इसके बाद हम आज extrude कमांड को समझते हैं। इसमें एक दो तीन चार पाँच कमांड्स हैं, जिसमें आप देखोगे extrude region, extrude manifold, extrude along normal, extrude individual and extrude to cursor. तो ये सब अलग अलग वेराइटी extrude करने का। तो सबसे पहले हमने extrude रीजन करते हैं। अब इसका शॉर्टकट भी मैं बताऊंगा। अगर आपने फेस मोड पे रखे हो, लाइक थ्री प्रेस किए हो और टॉप फेस को आपने सिलेक्शन किया, तो ये टूल्स जब सेलेक्टेड होगा तो ऑटोमेटिक यहाँ से एक आइकन प्रेजेंट होता है जो हमने पहला extrude रीजन लिया है। तो ये क्या करता है, प्लस पे क्लिक करके ड्रैग करते जाओ, तो जिस एंगल पे आप सिलेक्शन करोगे उधर से आपको लोकल इसको आपको ड्रैग करते हुए आप कुछ भी एक शेप्स बना सकते हो। तो आप देखोगे इस तरीके से आपका शेप्स बनना शुरू हो जाता है। ठीक है, जैसे भी हम इसको extrude करें, इसको ड्रैग करेंगे जिस भी एंगल पे, ठीक है, ऐसे ड्रैग होता जाएगा। तो आप जैसे भी हम ये शॉर्टकट भी है इसका, अब इसी को अगर शॉर्टकट यूज़ करना है तो क्या करोगे, सेलेक्टेड फेस और यहाँ पे ई प्रेस करो डायरेक्टली, किसी भी सरफेस को ई प्रेस करके ड्रैग करो, किसी भी एंगल पे आपको local individual by pressing E से आपको इंडिविजुअल डायरेक्शन पे जाएगा, जैसा आप देख सकते हो। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे क्या होता है एक प्रॉब्लम कि अगर आपने दो फेस दो डायरेक्शन का फेस आपने सिलेक्शन किया, एक जेड एक्सेस पे है और एक एक्स एक्सिस का है, अगर इसको मैंने नॉर्मल रीजन extrude से करूँगा, जैसे ई प्रेस किया, तो हमें अब एक खास डायरेक्शन पे जा रहा है, ये लोकल जा रहा है, तो इस टाइप का शेप बन रहा है हमारा। ओके, तो आप ऐसे कर सकते हो, जैसे मैं ये लोकल में इसको ले जाता हूँ दोनों को, अब ये दोनों दो डायरेक्शन में इंडिपेंडेंट फेसेस को मैंने सेलेक्ट किया है और ई प्रेस किया है, तो आप देखोगे अब यहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है कि क्योंकि ये लोकल एक्सेस पे जा रहा है, तो ऐसे में आपको दो बार जेड प्रेस करो, ठीक है, एक एक्सिस पे लेगा, ठीक है, इस टाइप से आपका इसका एक्सिस को चेंज कर सकते हो। ठीक है, तो ये अभी मैं extrude नहीं कर रहा हूँ, तो ये प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व होगा। जैसे फॉर एग्जांपल हमने इन दोनों को सिलेक्शन करना है और इस बार मुझे सिलेक्शन करना है extrude मैनफोल्ड। अच्छा, extrude मैनफोल्ड को थोड़ा सा अलग तरीके से समझते हैं। Extrude मैनफोल्ड में क्या होगा कि किसी भी इंडिविजुअल फेसेस को अगर मान लो कि यहाँ से सिलेक्शन करते हो, तो अगर जनरली अगर आप पहले वाला extrude यूज़ करते हो इसे, तो ये क्या करेगा, ये इतना को सिलेक्शन करके extrude अंदर करेंगे तो ये ओवरलैप हो रहा है। यहाँ पे देखो इसका कटआउट रहा जा रहा है एक नया फेस बना के, इसको मैं अंडू करता हूँ। अगर इसके जगह पे इन दोनों को सेम सेलेक्ट करेंगे और इसका मैनफोल्ड extrude को यूज करूँगा, मैनफोल्ड extrude को अगर यूज़ करता हूँ तो देखो उतना के बाद ये extrude कर रहा है। यहाँ तक ये सरफेस को छोड़ के इसको टेस्ट करने के लिए आपको नए तरीके से समझना होगा। यहाँ पे देख सकते हो तो आप एक नया देखोगे इस टाइप से मैनफोल्ड को छोड़ के जा रहा है। अगर कंट्रोल आर एक होता है कि मैं बाद में इस टूल्स के बारे में बताऊंगा, लूप कट टूल्स के बारे में, ठीक है। तो इसका मैं शॉर्टकट से मैं जाता हूँ, कंट्रोल आर प्रेस करके एक बार क्लिक करता हूँ तो एक यहाँ पे थोड़ा सा समझने के लिए इसको मल्टीपल चीज़ों को ऐसे हम कैसे समझते हैं, यहाँ पे ऐसा कुछ कट्स होना चाहिए। मान लो ऐसा कट लगा दिया मैंने। अभी मैं इस टूल के बारे में भी डिटेल में आऊँगा। तो अभी मैं अभी extrude कमांड समझता हूँ, थ्री प्रेस करता हूँ, मैनफोल्ड कमांड को अगर मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ फॉर एग्जांपल इस जगह पे देखो तो अभी क्या हो रहा है, मैनफोल्ड ऑलरेडी सेलेक्टेड है, मैनफोल्ड extrude, और ये मैनफोल्ड कुछ ऐसा हो रहा है, ओके, इस टाइप से। अगर इसको अगर मैं कर रहा हूँ, आप देखोगे इसका मैनफोल्ड का आपका बहुत जगह पे मैं स्पेशल एक ट्रीटमेंट दे सकता हूँ एक्सट्रूजन को। जब आप extrude को करके देखोगे इसका यूज़ करके तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। तो इस टाइप का हम स्टेयर बनाने में बहुत आसान पड़ता है और ऐसा ऐसा बहुत सारे वेराइटी चीज़ें हैं। जैसे मान लो कि इतना एरिया में आपको सिलेक्शन करना है और अगर आप इसको extrude से करना चाहोगे मैनफोल्ड को छोड़ के तो वो वो फील नहीं ला पाओगे जो मैं इसमें ला के दिखा रहा हूँ आपको। इसको जैसे ड्रैग करेंगे नीचे की तरफ तो बस उतना को छोड़ करके बहुत ही स्मूथली आपका ये extrude कर दिया उसी का ऑफसेट और उसी का ओरिएंटेशन में। तो ये बहुत ही एक इंटरेस्टिंग टूल्स है, है ना, जो आपको इसमें मिला है। फिर से आप देखोगे नेक्स्ट टूल्स, अगर मैं इसका सरफेस को टैप प्रेस करता हूँ, जैसे टैप तो फिर से मेरा वापस आ जाता है। दूसरा टूल्स है extrude अलोंग नॉर्मल, ये बहुत इंटरेस्टिंग है। Extrude अलोंग नॉर्मल क्या करता है, जैसे नॉर्मल के बारे में पहले भी हमने डिस्कशन किया है कि फेस नॉर्मल अगर आप प्रीवियस वीडियो में अगर नहीं समझे हो तो इसको ज़रूर समझना, ये अभी आपको काम आने वाला है। अब जैसे दो फेस को मैंने सिलेक्शन किया इंक्लूडिंग थिन फेस, तो अब इसका फेस नॉर्मल क्या होगा, एक इस डायरेक्शन में जाएगा, एक ऊपर से टॉप से बॉटम जाएगा और एक लेफ्ट से राइट जाएगा। मतलब इस टाइप से अपना लोकल फेसेस हैं इसके। तो अगर ऐसे सिचुएशन में अगर मैं इस extrude अलोंग नॉर्मल करता हूँ तो आप ड्रैग करोगे तो देखो नॉर्मल कैसे जा रहा है, अपने अपने एंगल पे सब लेके जा रहा है, ये अपना एंगल पे ले जा रहा है, ये अपना एंगल पे, एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो आप ऐसे अगर ये इसको एक्टिवेट करके बार बार इसको ड्रैग करते जाओ, इस टाइप से आपका extrude होता जाएगा एक सरफेस को। अगर ये इसका उल्टा अगर हम आते हैं extrude इंडिविजुअल, इसी का एडवांस extrude अलोंग नॉर्मल का एडवांस जो इंडिविजुअल फेसेस जो सेलेक्टेड है इंडिविजुअली उसको extrude करेगा। तो ये कैसा रिजल्ट होता है इसको देखते हैं। अगर मैं सेम सेलेक्टेड इसको ड्रैग करता हूँ तो देखो इंडिविजुअल और इसमें अंतर हुआ कि ये इसको छोड़ दिया कॉर्नर को और अपना अपना इंडिविजुअल लेके जा रहा है। अभी यहाँ पे जैसे इंडिविजुअल जब हो जाता है उसके बाद इस टूल का मतलब नहीं होता, एलोंग नॉर्मल या extrude सेम लगेगा। आप देखोगे, आप देखो सेम लग रहा है, अगर इससे भी किया तो और extrude इंडिविजुअल से भी किया तो सेम लग रहा है। जब तक ये होता है कि एक फेस एक दूसरे से जुड़ा हुआ हो, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप लो, इधर का फेसेस को पकड़ लो, ठीक है। अगर आप इसको extrude करते हो तो ये extrude अलोंग लाइक आपको इंडिविजुअल हुआ। अगर इसी को मैं extrude करता हूँ नॉर्मल तो अलोंग नॉर्मल ऐसे लेके जा रहा साथ में। आई होप कि ये समझ में आ गया होगा। लास्ट में होता है extrude इंडिविजुअल समझ में आ गया, extrude टू कर्सर, ये बहुत इंटरेस्टिंग है। ये क्या होता है, extrude टू कर्सर होता है। जैसे मान लो इस फेस को हमने पकड़ा है, अंडू करो, पहले मैं फेस सिलेक्शन करता हूँ इस एंगल को, और किसी भी इसके लिए आप बेटर होगा कि आप किसी साइड व्यू में चल जाओ, थ्री या वन प्रेस करके साइड व्यू में जाओ। और इस बार मैं इसका ये टूल को यूज़ कर रहा हूँ extrude टू कर्सर। जैसे एक कर्सर क्या होता है, जहाँ आपका ये दिख रहा है ये कर्सर है। जैसे मैंने यहाँ क्लिक किया और एस प्रेस किया तो स्केल भी कर रहा है, तो हमें एस दूर से सिलेक्शन करना होगा कर्सर को, और फिर मैं वही सिर्फ क्लिक करूँगा, ऐसे क्लिक करते जाएंगे, ऐसे क्लिक करते जाएंगे, देखो। और एस प्रेस करके छोटा कर सकते हो, क्लिक करो, एस प्रेस प्रेस करके आप इसको छोटा कर सकते हो। इस टाइप से आपका, इस टाइप से एंगुलर आपका extrude होगा, किसी भी एंगल में जाओ। नॉर्मल फिर से अगर इस फेस को सिलेक्शन करो, एक बार आपने सिलेक्शन कर लिया तो आपको डिसलेक्ट करना पड़ेगा फिर से। और इस बार अगर मैं जाता हूँ अदर डायरेक्शन में, तो जैसे जैसे हम कर्सर को क्लिक करते जाते हैं तो वैसे हमारा ये सिलेक्शन होते जाता है इस टाइप से। तो हम ऐसे कुछ एडिटिंग कर सकते हैं। तो आई होप कि आप ये चार टूल्स को एक बार प्रैक्टिस करके समझ लिया होगा। तो very good, well and good. अगला टूल्स अगला सीरीज में मैं समझूंगा। तो मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।